नकमे नालाइक फिर फेल होगे तुम हाई ये मैंने दिन क्यों देखा जब तुम पैदा हुआ था अब क्या बरेगा तुम्हारा ये देखो ये देखो अपने कर्तूत एक नंबर के जाहिल हो तुम कैमिस्ट्री में भी फेल हो फ्यूचर बरबाद करियर तबाः अगर आपके घर में से भी इसी तरह की मिलती जुलती आवाज आती हैं तो आईए मैं आज आपको एक स्टोरी सना आता हूँ इस किताब में एक स्टोरी मेंशन करते हैं जिसमें जंगल के कुछ जानवर मिलके ये फैसला करते हैं कि भी हमें इनसानों से कुछ सीखना चाहिए और हमारे ख्याल के मताबक इनसानों की तरकी की सबसे बड़ी वज़ा इनसानों का स्कूलिंग सिस्टम है तो आईए हम क्य लानवरों को गुजरना होगा अगर वो ये बात थाबित करना चाहते हैं कि वो अकलमंद है तो जनाव उन्होंने चार सबजेक्स को सेलेक्ट किया जिसमें स्विमिंग, रनिंग, क्लाइमिंग और फ्लाइंग का इम्तिहान होगा तो सबसे पहले आई बारी जनाव बतक की पतक का स्विमिंग में A ग्रेड आया, रनिंग में D आया, फ्लाइंग में B और क्लाइमिंग में F ग्रेड, क्लाइमिंग में F लेने के बाद बिचारी पतक बहुत डिसहाट हुई, कि मुझे तो भाई दरख पे जड़ना आता नहीं और उसको भी बहुत कोसा गया, बहुत गया, उसके माबाप ने उसको बहुत डाटा, कि भी तुम तो बहुत ही नकम्मी और नालाइक हो, इसके बाद जनाब बारी आई, मिया खरगोश की, खरगोश का जी रनिंग में तो A ग्रेड आया, लेकिन स्विमिंग में F, फ्लाइंग में F, और क्लाइमिंग में B भी F, ब इबरा का स्विमिंग में C ग्रेड आया, रनिंग में B, फ्लाइंग में बिचारा फेल हो गया, और क्लाइमिंग में B भी F, इसको इसके पेरेंट्स ने कहा कि तुम्हें टूशन की जरूरत है और तुम फ्लाइंग की टूशन लो, तो जी बतक को लगाया इसका टीचर कि त तुम इसको एक्स्ट्रा आवर्स पढ़ाओ, और इसको किसी ना किसी तरीके से हमें नहीं पता, फ्लाइंग तुमने सिका के छोड़नी है, क्योंकि आखरकार इसने पास होना है न, फैल तो नहीं हो सकता मारा बच्चा, और इसके बाद बारी आई जनाब शाहीन की, नहीं पहरान हो रहे हों कि क्लाइमिंग में डी कैसे आगया शाहीन का, वो इस तरह कि जब दरख पर चड़ने की बारी आई, तो शाहीन तो जल्दी से उड़ता हुआ दरख के उपर जाके बैठ गया, लेकिन टीचर ने उसको ये का कि बेटा, आप आउट आफ करिकिलम काम कर रह जिस तरह से गुलहरी और बंदर और बाकी जानवर चाड़ें, तो शाहीन बार बार इंसिस्ट करता रहा कि भई, मैं इन से ज़्यादा जल्दी उपर पहुँच सकता हूँ, अगर आपका मकसद वाकई ट्री को क्लाइम करना है, तो मैं तो जल्दी जा सकता हूँ, लेकिन आखरकार फ्लाइंग स्कृरल, जो एक अजूबा नुमा जानवर है, उसका स्विमिंग में डी, रनिंग में सी, फ्लाइंग में सी और क्लाइमिंग में ए आया, और इसको क्लास में फर्स प्लेस पे आने का अवार्ड मिला, तमाम जानवरों को कहा गया, कि तुम सब को चाह बात दरसल यह है कि हम लोग अकसर अकाद बच्चों को पढ़ाई-पढ़ाई के नाम पर बिचारों का कॉन्फिडन्स शैटर करकर रख देते हैं, और जो उनका नैचरल टालेंट है, उसको कहीं न कहीं हम दबा देते हैं, उनकी क्रियेटिविटी का भी बेड़ा गरक कर द बिल्कुल इसी तरह से हमारे बच्चे भी जीनियस होते हैं, हर बच्चा किसी ना किसी एतवार से एक्सपर्ट होता है, लेकिन अगर हम यह चाहें कि हमारे बच्चे बिल्कुल हर किसी की तरह बराबर हो जाएं, तो ऐसा फिजिकली पॉसिबल ही नहीं है, अगर आपका जिब्रा पे या उनकी कैल्किलिस पे या उनकी फिजिक्स और केमिस्ट्री पे तो ज्यादतर इन में से बड़े बड़े अधीब और शायर फेल हो जाते लेकिन उन्होंने जो महारत अपनी फील्ड में हासल की उसका कोई मुकाबला नहीं है इसी तरह से कोई अगर मास्टर शेफ है कोई बंदा जो है वो कोई आर्टिस्ट है कोई बंदा स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा है तो अलहमदोलिल्ला अला ताला ने कुछ उनको टालेंट्स दियें मैं पेरिंट्स को ये बात याद दिलाना चाहूँगा कि नभी करीम स्वालिल्ला ने के दौर में जो उनके सहाबा थे वो सब के सब बहुत डिफरेंट थे सईबना अबु हरेरा रदियल्ला नहों जतनी अहदीश उन्हों ने कलेक्ट की और किसी ने नहीं की उनका मकाबला गर आप खालिद बिन वलीद रदियल्ला नहों से करना चाहेंगे तो खालिद बिन वलीद से तो एक हदीश पी नहीं आ रही लेकिन क्या हम ये कहेंगे कि उनका कोई कांट्रिबिशन नहीं है इसलाम को नहीं हम ऐसा बिल्कुल नहीं कह सकते जो जंगी कारनामे खालिद बिन वलीद के हैं वो किसी और के नहीं है इसी तरह से आप देखें कि सेदना उस्मान इबन अफ़ान है अब्द रहमार इबन ओफ हैं और अन्हों इन्हों नहीं जो माली कांट्रिबिशन इसलाम के लिए की वो और किसी नहीं नहीं की आपके पास सेदना बिलाल है रदियल अन्हों जो के नभी करीम के मौजन थे इतने अमीर तो नहीं थे क्योंकि पहले गुलाम हुआ करते थे लेकिन इसका ये मतलब नहीं है क्योंकि कोई कांट्रिबिशन नहीं है और इसी तरह आप नाम गिनते चले जाएं सल्मान, फार्सी हैं, सोहेव, रूमी हैं अगर हमारा बच्चा किसी एक फील्ड में अच्छा है हमें चाहिए कि हम उसको उसमें नर्चर करें, उसमें मजीद डिवेलप करें ताकि वो उस फील्ड में मास्टरी तक पहुंच सके ये तमाम बाते मैं आज आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इस लॉक्टाउन की सिचुएशन के अंदर हमारे घरों में बच्चे इस वक्ट सकूलों के होमवर्क्स कर रहे हैं और अपने एक्जाम्स की त्यारियां हो सकता है कर रहे हैं हो सकता है वो इस वक्ट समर विकेशन मोड में आया हूँ लेकिन पेरेंट से गुजारेश ही है कि आप उनकी उपर बजाए सब्जेक्स को ठोंसने के लेट इस पे अन ऑपिचुनिटी फॉर देम तो लेर्न नाचरली नाचरल लेर्निंग का होती है जब पेरेंट्स बच्चों के साथ इन्वाल्व होते हैं उनके साथ different experiences को share करते हैं और उनको confidence देते हैं बच्चों को confidence कब मिलता है जब आप उनको adults की तरह treat करते हैं तो take this opportunity to get your kids involved in social work, helping each other out, घर के अंदर काम करने में उनसे help करवाएं अमेरिका में एक organization है P21 के नाम से Partnership for 21st Century Learning वो लोग कहते हैं कि हमारे जो youngsters हैं उनको जो सबसे ज्यादा essential skills सिखाने की जुरुएत है वो कौन से हैं वो chemistry, physics, maths नहीं है वो है oral communication, collaboration, leadership, creativity, problem solving ये सारे skills एक बच्चा कैसे सीखता है प्राक्टिस से जब उसको इस किसम की environments दी जाती है जब वो team sports खेलता है, घर के अंदर different किसम की activities में participate करता है लोगें के साथ बात चीत करता है तब वो ये skills को enhance और develop करते है तो अगर आपका बच्चा confident है, अगर आपके बच्चे के अंदर creativity है और अगर आपने बच्चे को ठीक ethical moral values दी है आप उसको किसी situation में डाल दें इन्शाला वो बहुत कामयाब होगा उस field में याद रहें कि हमने अपने बच्चों को learning सिखानी है उनसे रटे नहीं लगवाने I know कि आज कि स्कूल की शायद requirement यही हो कि रटे लगा लगा के बच्चा पास हो जाए लेकिन अगर आप अपने बच्चों का future वाकरी में बनाना चाहते हैं तो उसके लिए we have to teach them how to learn So guys, आज की बात का मकस्द यह था कि घर में बच्चों के साथ एक natural learning environment create किया जाए जहां पर वो practically आपके साथ मिलके चीज़ों को learn कर सके और थोड़ा सा जरा हाथ हलका रखें I hope कि आज की बातों से आपको फाइदा हुआ होगा Until next time, this is me राजा जाहुलाक साइनिक आफ वस्सलाम उलेकुम और रहमतुलाई बरकातों दीन की बात पहलाना सद्के जारिया है सबाब की नियत से वीडियो को शेयर जरूर कीजिए जजाक अल्लाई